नमस्कार, आज हम वास्तु में वॉशिंग मशीन के बारे में चर्चा करेंगे। वॉशिंग मशीन की प्लेसमेंट के बारे में चर्चा करेंगे। वॉशिंग मशीन हमारे इस 16 वास्तु जोन में हो तो वो कैसे कैसे इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं उसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। ठीक है, तो इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, मैं चाहूँगा कि आप वॉशिंग मशीन को अच्छे से जानें कि वॉशिंग मशीन करता क्या है। आप सब जानते हैं बेसिकली वॉशिंग मशीन जो होता है वो उसमें घूमने का काम होता है, कपड़ा साफ होता है और साफ होके सूख भी जाता है, कम से कम 75% तो सूख ही जाता है, है ना। तो 75% से ज़्यादा ही सूख जाते हैं और आजकल तो ऐसे ऐसे आ गए हैं कि पूरा कंप्लीट ही सुखा देता है। तो अब ये समझ लीजिए कि वॉशिंग मशीन जो घूमने का काम करता है, चर्निंग का काम होता है जिसका, घूमने का काम करता है, उसमें कपड़े धुलते हैं, धुलते हैं यानी साफ होते हैं, धुलते हैं और सूखते भी हैं। और जो चौथी चीज है जो उसमें होती है वो है उस गंदे पानी को वो ड्रेन कर देता है, है ना, ऐसा ही है, गंदे पानी को निकाल देता है। ठीक है, तो इसका एक्चुअली में हमारे दिमाग के साथ बहुत अच्छा कनेक्शन बैठ जाता है। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि कौन से जोन में वॉशिंग मशीन हो तो क्या-क्या इफेक्ट होते हैं। ओके, तो सबसे पहला जोन जो हमारा आता है नॉर्थ, अपॉर्चुनिटी का है। इस पे अगर वॉशिंग मशीन हो तो क्योंकि अपॉर्चुनिटी देता है करियर के बारे में, वो स्टेबिलिटी इनस्टेबिलिटी में कन्वर्ट कर देता है। व्यक्ति करियर के बारे में इतना सोचता है कि वो क्या करे, करे कि नहीं करे, इस काम को करे कि नहीं करे, अपॉर्चुनिटी आ भी रही है तो भी वो सोचेगा इसको ग्रैब करूं कि नहीं करूं, वो, वो पा नहीं सकता उसको, ऐसा हो जाता है उसके साथ। ठीक है, सेम चीज नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में जाए, हेल्थ और इम्यूनिटी का जोन है, तो वो व्यक्ति हेल्थ के बारे में सेम वही, वो कभी केयर रख भी लेता है तो कभी नहीं भी रखता है, तो जिस कारण उसके हेल्थ में एक हेल्थ कैसे आपकी ठीक रहती है, जब कोई भी चीज रेगुलर सही ढंग से नियमित रूप से हो नियमित रूप से हो तो आपका स्वास्थ्य सही रहता है, तो आपका हेल्थ सही रहता है। मतलब आपने अगर नौ बजे खाना है, आप सुबह उठते हैं, सुबह उठ के कोई भी चीज आप रूटीन वाइज पे करेंगे, सुबह उठे, सुबह सात बजे आपको नाश्ता चाहिए, दस बजे, ग्यारह बजे, दस बजे जो भी है, नौ दस बजे जो भी है आपका आ, खाना होना चाहिए, आपका दोपहर का फिर लंच होना चाहिए, फिर रात का डिनर होना चाहिए। एक सिस्टमेटिक टाइम पे जो बना हुआ रहता है तो वो टाइम व्यक्ति फॉलो नहीं कर पाता सही टाइम पे। आज उसने नौ बजे खाया, कल बारह बजे खाएगा, परसों हो सकता है फिर सात बजे खाए, फिर नरसों हो सकता है फिर नौ बजे खाए, तो बैलेंस नहीं कर पाता है, जिस कारण स्वास्थ्य खराब हो जाता है। ठीक है, नॉर्थ ईस्ट है ना, माइंड से रिलेटेड है, तो हेडेच वो तो होनी है, दिमाग घूमेगा ना, वॉशिंग मशीन घूमने का काम करता है, दिमाग घूमेगा, एंजाइटी भी रहेगी, बहुत चिंता होगी, बहुत चिंता करेगा व्यक्ति, है ना। और इसके चलते जो उसके जो नर्वस सिस्टम है ब्रेन के, उस पर दिक्कत आएगी, बॉडी में दिक्कत आएगी, तो ये तो कंप्लीटली ही पूरे शरीर को खराब करेगा, पूरे शरीर को। ठीक है, अब ईस्ट नॉर्थ ईस्ट यानी एंटरटेनमेंट का जोन, करेक्ट। व्यक्ति क्योंकि वॉशिंग मशीन घूमते रहता है ना, तो उसका दिमाग ऐसे घूमेगा, वो उसका कि वो हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ उसको चाहिए, वो बिजी मतलब वो खाली नहीं बैठने वाला, अच्छे काम में भी और बुरे काम के लिए भी वो इतना बिजी हो जाएगा, अपने आप को बिजी कर लेगा, नहीं भी होगा तो भी कर लेगा। ऐसा कुछ हद तक ठीक है, बट हर चीज के लिए नहीं ना, तो इसलिए ये इसको भी आप नेगेटिव समझ सकते हैं, है ना। अब ईस्ट सेम चीज आ जाती है, ये सोशल रिलेशनशिप के पीछे ये लोग इतना भागेंगे कि भाई आज दस लोगों का कॉल आया, कल तो पच्चीस लोगों का आया था, आज दस लोगों का क्यों आया, आज भी पच्चीस का आना चाहिए, आज तो पचास आना चाहिए। ऐसे व्यापार में जाएगा तो इस ढंग से ये जाएगा, वो भागेगा, वो रिश्तों के पीछे भागेगा। अरे मेरा दोस्त, मेरा दोस्त वहाँ गया वहाँ गया तो दो चार और दोस्त मिल गए, उसके पीछे भागूं। भागूं बट मिला नहीं। भाग तो रहा हूँ उसके पीछे, पर वो दोस्त बना नहीं। उसका सारा मदद करके आ गया, सब कुछ करके आ गया, पर दोस्त बना ही नहीं। भागेगा, फिर भी भागेगा। ऐसे। ईस्ट साउथ ईस्ट चर्निंग। यहाँ पे मशीन जो है, वॉशिंग मशीन सबसे बेस्ट प्लेस है। आपके दिमाग को बैलेंस रखता है यहाँ पे। आपके दिमाग के अंदर जो हलचल होती है, उसे वो संतुलन में रखता है, बैलेंस करके रखता है। तो इसलिए सबसे अच्छी जोन ये मानी गई है, ईस्ट साउथ ईस्ट। ये खुद वॉशिंग मशीन की अपनी जोन है। आगे, साउथ ईस्ट, पैसा। क्योंकि वॉशिंग मशीन आप देखेंगे, कई वॉशिंग मशीन होते हैं एक बार राइट ले लिया, अगली बार लेफ्ट ले लिया तो घूमता है। तो ऐसे ही ना, इस व्यक्ति के फाइनेंस में कभी ग्राफ ऊपर जाएगा, कभी नीचे आएगा। आज सौ रुपये कमा लिया तो कल दो हजार कमाएगा, परसों फिर पचास रुपए कमाएगा, फिर दो हजार, फिर पाँच सौ, फिर पचास, ऐसे। तो ये ग्राफ एक जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रहती है ना, वो चीज़ नहीं बन पाती है। तो इसलिए यहाँ पे भी बहुत अच्छा नहीं है। हाँ, यहाँ फिश टैंक अच्छा काम करता है बजाय वॉशिंग मशीन के। मैं ये अभी फिश टैंक वाले में मैं नहीं आया हूँ आपके, तो इस फिर भी मैं आपको एक छोटा सा मैं बता दे रहा हूँ ताकि जब मैं उस उसके विषय में चर्चा करूँ तो आपके मन में कोई कोई भी भ्रम नहीं होना चाहिए कि भाई आपने कहा था यहाँ पे वॉशिंग मशीन ऐसा काम करता है, फिश टैंक क्यों अच्छा काम करता है। आप समझ रहे हैं ना, है ना? तो मैं बता दे रहा हूँ ब्रीफ में, मैं उसमें बताऊंगा। इसमें मैं बता दे रहा हूँ कि फिश टैंक साउथ ईस्ट में अच्छा काम कर लेता है, बट वॉशिंग मशीन बहुत अच्छा काम नहीं करता। तो यहाँ वॉशिंग मशीन की अच्छी जगह नहीं है, करेक्ट। अब सेम साउथ साउथ ईस्ट में ये भी आपके कॉन्फिडेंस का जोन है ना, तो कॉन्फिडेंस व्यक्ति का लो कॉन्फिडेंस होता है तो उसको हाई करने के बारे में सोचते रहता है, और सोचते सोचते उसका कॉन्फिडेंस फिर जब वो सोचते रहता है कि मैं ऐसा कर लूँगा, मैं वैसा कर लूँगा, फलाने हीरो ने ऐसा किक मारा था तो मैं भी ऐसे कर लूँगा तो मेरा कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा, वो फलाने व्यक्ति ने तो कॉन्फिडेंस वाली ऐसी बात की थी तो मैं भी वैसे कर लूँगा तो ऐसा हो जाएगा, बट वो वो चीज़ नहीं हो पाती। वो सोच तो लेता है बट नहीं हो पाता।
तो इसलिए ये जोन भी अच्छा नहीं है। अब साउथ, कई लोगों को आपने सुना होगा कि नींद नहीं आती है, तो ये है एक सबसे बड़ा रीजन, स्लीपिंग डिसऑर्डर। यहां पे वॉशिंग मशीन नींद उड़ा देता है। मैंने देखे हैं अपने एक दो केसेस में कि इस जगह पे वॉशिंग मशीन जो है वो नींद तो उड़ाता ही है, व्यक्ति बिस्तर पे करवटें लेना शुरू कर देता है, इधर भी उधर भी, अरे भाई अब मैं ऐसे सोऊं अब ऐसे सोऊं, पर नींद ही नहीं आ रही है, और नींद आ भी रही तो पूरी रात बेचैनी के साथ गई, ऐसा। तो साउथ में वॉशिंग मशीन ये काम भी करता है, करेक्ट है, सबके तोड़ हैं, सबके हैं, वो हम बताएंगे, सबके हैं। अब south south west, okay, south south west disposal का है, करेक्ट। तो जो भी काम यहाँ पे भी ऐसा नहीं है कि हमेशा ही खराब रिजल्ट देता है, बट यहाँ पे भी अच्छे रिजल्ट भी देता है वॉशिंग मशीन। बट ये क्या करता है, आपके जो खर्चे हैं ना उनको बहुत बढ़ा देता है, मतलब जिसे हम फिजूल खर्चे कहते हैं, वो जहां एक चीज लाना था वह चार चीज लेके आ गए, वही चीज लाई। एक ब्रश लाना था, चार ब्रश लेके आ गए। एक कंप्यूटर का मॉनिटर लाना था, दो तीन मॉनिटर और ला लिए कि भाई एक में ये काम करेंगे, एक में ऐसे करेंगे, एक में सीसीटीवी चलेगा। आप समझ रहे हैं ना? तो ये चीजें है घर में सब, फिर भी ये, ये काम करता है साउथ वेस्ट। साउथ वेस्ट में क्योंकि रिलेशनशिप का है तो ये रिश्तों को ना ये घुमा देता है, ये डिस्प्यूट क्रिएट करता है, रिश्तों को खराब कर देता है। तो ये अच्छा जोन नहीं है, मैं नहीं मानता। मैं इस जगह पे वॉशिंग मशीन बिल्कुल भी अलाउ नहीं करता। तो इसको तो आप मत ही ले, इस जगह पे वॉशिंग मशीन मत ही रखे, करेक्ट। अब वेस्ट साउथ वेस्ट, ये भी एक बहुत खराब जोन है वॉशिंग मशीन रखने के लिए। मतलब अगर आपने यहाँ पे वॉशिंग मशीन रख ली तो आप समझिए कि आपके घर में जो याद रखने की जो क्षमता होती है वो कम हो जाएगी। जो नॉलेज का एक भंडार होना चाहिए वो कम हो जाएगा। व्यक्ति नॉलेजेबल नहीं रह पाएगा, उसके पास ज्ञान नहीं होगा, तो ये जोन भी अच्छा नहीं है। वेस्ट, वेस्ट में सेम वैसे ही काम करेगा, कोई गेन नहीं आएगा। गेन की जगह है ना, प्रॉफिट एंड गेन की जगह है, तो यहाँ पे गेन्स आने बंद हो जाएंगे। कभी आए, कभी थोड़ा आया और कभी एकदम ही नहीं आएगा, पर बढ़ेगा नहीं। यहाँ पे एक्चुअली में गेन जो है ना, यहाँ पे ड्रेन हो जाता है, वॉश हो जाता है। जो कपड़े धुल के जो थोड़े से बचे हुए रहते हैं वो थोड़े बहुत आते हैं, जीवन ही चलेगी उतना आ जाएगा, बट आपने कपड़े तो धोए हैं तो जो मैल है वो भी निकल जाएगा। तो और वो निकलेगा तो निकलेगा, कपड़े में जो अच्छी अच्छी चीज़ें होती है थोड़ी बहुत, वो कभी आपने देखा होगा ना कि वो रेशे निकाल देता है, तो कुछ कुछ चीज़ें ऐसे मिक्स कर देता है, कुछ कलर मिक्स हो जाता है वॉशिंग मशीन में, ऐसा हो जाता है ना। एक कलरफुल ख़राब शर्ट आप ले लिए जिसमें रंग लगा हुआ था और आपने उसको एक ही अच्छे कपड़े के साथ मिक्स कर दिया और कपड़े में फिर आपके उसमें भी वही रंग लग गया। तो सेम चीज़ ऐसे ही हो जाता है, इसमें बहुत हौच पौच हो जाता है, तो लाभ तो कुछ होता नहीं है, लॉस ही होता है। तो ये जगह भी अच्छा नहीं है। West north west, west north west ये एक बहुत अच्छी जगह होती है आपके। एक्चुअली ईस्ट साउथ ईस्ट के बाद जो जगह मैं प्रीफर करता हूँ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट। रीज़न कि ये डिप्रेशन जो होता है ना, डिप्रेशन की जगह है ना, इसको ये वॉश कर देता है। वॉशिंग मशीन वॉश करने का काम करता है ना, तो ये इसको व्यक्ति का दिमाग जहाँ वो नेगेटिव चलने वाला रहता है, तो ये कभी नेगेटिव भी चलने वाला रहता है, तो इसको ये क्लीन करके वो ड्रेन कर देता है। तो ये वेस्ट नॉर्थ वेस्ट जो है ये बहुत अच्छी जगह है, ठीक है। दिमाग में ना बुरे ख्याल आने नहीं देता, सबसे बड़ी बात। तो ये अच्छी जगह है। अब नॉर्थ वेस्ट सपोर्ट का है, सेम सेम आपने थोड़ी देर पहले मैंने जैसे कपड़े के बारे में बारे में आपको बताया ना, ये सपोर्ट को ना आपका जो आप फालतू के जो लोग आपके पास जो घूमते रहते हैं, कहते हैं कि हम आपको सपोर्ट करेंगे सपोर्ट करेंगे, काम के टाइम में पूछो तो कोई सपोर्ट करने आता ही नहीं। तो ये जोन ऐसा है कि उन लोगों को ना आपसे दूर कर देता है कि भाई तुम लोग तो चले जाओ, जो सही में सुख और दुख में सपोर्ट करने वाले हैं वो रहेंगे। जो प्योर जो क्रीम है उनको मैं रख लेता हूँ, बाकी चीज़ तो मैं ड्रेन कर देता हूँ। तो ये ऐसे आलतू फालतू जो सपोर्ट करने वाले कहने वाले रहते हैं उनको तो निकाल देता है, जो मेन जो हमेशा आपके साथ रहेगा उनको ये रखता है नॉर्थ वेस्ट, करेक्ट। तो ये जगह भी एक अच्छी जोन है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट, करेक्ट। ये अट्रैक्शन का जोन है। अब हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप को ये सबसे ज्यादा खराब करता है, सबसे ज्यादा। और अगर घर में हस्बैंड वाइफ के रिलेशन खराब हो जाए तो आप समझ लीजिए पूरा घर ही खराब हो गया, परिवार है ना खराब हो गया। तो हस्बैंड वाइफ और बच्चे, ये तीन को हमें देखने हैं। तो ये जोन यहाँ पे रिश्ते जो आपके इंटीमेसी होती है, फिजिकल रिलेशनशिप होता है, वो यहाँ पे एक दूसरे के प्रति अट्रैक्शन ही खराब हो जाता है ना, नहीं होता। तो जिस कारण से फाइट्स स्टार्ट हो जाती हैं हस्बैंड वाइफ में। तो इसीलिए ये जोन, इस जोन पे वॉशिंग मशीन बहुत खराब रिजल्ट देता है, ये घर तोड़ देता है। साउथ वेस्ट तो है ही, साउथ वेस्ट क्या करता है, जो आपके साथ जुड़े हुए और भी लोग हैं, एक घर में जो सारे लोग हैं उनको अलग-अलग कर देगा। कहीं पे मान लीजिए एक जॉइंट फैमिली है जिसमें मम्मी भी है, मम्मी पापा भी है आपके, और आपका भाई भी रहता है, आपकी बहनें भी रहती हैं, तो ये सबके साथ रिलेशनशिप खराब कर देता है। बट वो तो है ही important, but north north west आपस में ही खराब कर देता है। तो जब आपस में ही रिलेशनशिप खराब होगी, व्यक्ति मेंटली ही खराब हो जाएगा, तो फिर तो कुछ बचा नहीं सकता। तो इसलिए सबसे इम्पोर्टेंट जोन में south west, north north west, north west, ये सारे तो वैसे हैं ही इम्पोर्टेंट, बट ये भी एक है। तो इसलिए नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में भी ये बहुत ख़राब रिजल्ट देता है। तो मैं तो कहूँगा कि सिर्फ गिने चुने दो तीन जो स्पेशल जोन आपको मिले हैं, सबसे बेस्ट जोन है। और सबसे बेस्ट तो मैं ये कहूँगा कि उसकी जो खुद की जगह है चर्निंग की, जो उसकी खुद की चर्निंग की जगह है, उस जगह पे आप रखिए। ओके? तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।